नमस्कार साथियों, आप एक कपड़े का पैकेट देख रहे हैं, ये कोरियर से मेरे पास आया है। लखनऊ के पास एक मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड है जिनका नटराज ड्राई क्लीनर के नाम से है। और चूँकि फैक्ट्री में एक छोटी सी दुर्घटना हो गई थी, शॉर्ट सर्किट या किसी चीज़ से फैक्ट्री में इनके या शॉप पे आग लग गई थी और ढेर सारे कपड़े फैक्ट्री में जो रखे जाते हैं शॉप में, पॉलीथीन, कैरी बैग या कुछ भी, उसके जलने से जितने इनके पास कपड़े थे ओपन में, लगभग सबके पास वो स्मोक लग गया था, धुआं लग गया था। वाइट हो, उलन हो, काफ़ी सारे कपड़ों में इस तरह के स्टेन लग गए धुएं का, जो स्मोक होता है जब आग जलता है। तो चूँकि शॉप उनकी बंद ही होगी तो पूरे तरीके से कब आग जल नहीं पाई है, लेकिन धुआं ज़्यादा हो गया और सारे कपड़ों में लग गया है। काफ़ी ये दुख की बात है। और उन्होंने काफ़ी प्रयास किया इस कपड़े को, ये धुएं को हटाने के लिए, लेकिन सफलता नहीं मिल पाई। तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया। गारंटी तो मैंने भी नहीं दिया है कि मैं इसको निकाल दूंगा, क्योंकि एक धुआं होता है नॉर्मल, एक होता है पॉलीथीन वगैरह या कुछ और सी चीज़, प्लास्टिक वगैरह जब जलते हैं तो उनके धुएं में और नॉर्मल जो घास फूस या कुछ चीज़ें जलती है उसके धुएं में फ़र्क होता है। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह के धुएं लग गए हैं और पीला पीला शेड आ गया है। कॉटन कपड़े हों, रंगीन कपड़े हों, वुलन कपड़े हों, सभी तरह के कपड़ों में इस तरह के स्टेन आ गए हैं धुएं का। कपड़ा जला नहीं है, बस धुएं का शेड इस पे आ गया है और वह इस कदर आ गया है कि वह निकल नहीं पा रहा है। एक तरह से यह चैलेंज ही है हम लोगों के लिए। और तो इसको निकालना था, उन्होंने काफ़ी प्रयास किया बट नहीं निकला। तो मैंने कहा कि कुछ कपड़े मेरे पास कोरियर से भेज दीजिए, मैं देखता हूँ। और इसी तरीके से आप देखिए, लेडीज़ कुछ कपड़े हैं, ये नेट है, इसमें भी लग गया है जो पीला पीला शेड आ रहा है। अब कैसे इसको निकाला जाएगा, ये सारी चीज़ें को एक्सपेरिमेंट करना है। तो आइए एक्सपेरिमेंट करने के बाद से देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, मैं सफल हो पाता हूँ कि नहीं हो पाता हूँ। कुल 8 कपड़े हैं ये, इसको अब प्रोसेस करते हैं। जैसा कि मैंने बताया फ्रेंड्स, मैंने भी काफ़ी प्रयास किया लेकिन जैसा रिजल्ट चाहिए नहीं मिला। बहुत मामूली सा हल्का हुआ है ये वाइट कपड़े में भी। जितना हार्ड केमिकल हो सकता है उस स्तर तक मैंने प्रयोग किया, बस कि कपड़े डैमेज न होने पाए, लेकिन ये स्टेन नहीं गया।
तो वीडियो बनाने का पर्पज़ ये है कि अगर इस तरह का कुछ होता है तो अगर आपके नॉलेज में कोई इन्फॉर्मेशन हो, कुछ जानकारी हो जिससे यह स्टेन निकल जाए, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइए, जिससे कि हमारे एक भाई हैं उनको इसका लाभ मिले। कम से कम 1000-2000 कपड़े हैं जिस सारे कपड़ों में इस तरह के कहीं ज़्यादा कहीं कम इस तरह के स्टेन लग गए हैं। तो अगर आपके पास कोई सलूशन हो, कुछ इलाज हो तो ज़रूर बताइए। लेकिन मैंने तो प्रयास किया लेकिन सफलता नहीं मिली। जो कुछ मैं कर सकता था वो सब किया, लेकिन मामूली सा हल्का हुआ है लेकिन निकल नहीं रहा है। तो एक तरह से यह चैलेंज है हम सभी के लिए कि ईश्वर न करें किसी के साथ ऐसी दुर्घटना हो, बट होने को कौन टाल सकता है। कुछ उपाय हो, कुछ सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, जिससे कि हमारे भाई की मदद हो पाए। आप देख रहे हैं किस तरह से पीला पीला शेड लग गया है और किस तरह से इसको निकाला जाए। ये थोड़ा सा चैलेंजिंग है, बट हो सकता है हम लोग ना कर पा रहे हों, किसी के पास इसका इलाज हो। तो ये बस शेयर करने की चीज़ थी जो मैंने आपसे शेयर किया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.